हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार and welcome to my channel. नमस्कार फ्रेंड्स, तो आज का जो वीडियो का सब्जेक्ट है वो हम लोग देखेंगे उसमें कि आई upcoming ipo क्या क्या है इन द ईयर 2021। तो इस साल में कौन सा कौन सा ipo आने वाला है और कौन सा कौन सा ipo हम लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, अच्छा है इन्वेस्ट करने के लिए, कौन सा कौन सा कंपनी का प्रोस्पेक्ट बहुत अच्छा है ipo में इन्वेस्ट करने के लिए, वो हम लोग देखेंगे। और ये भी जानेंगे कि हम लोग कैसे ipo में एप्लीकेशन कर सकते हैं और कितना चांसेस है हम लोगों को ipo जो अलॉटमेंट होता है, ipo अलॉटमेंट में हम लोगों को कैसे हम लोगों को वो मिल सकता है, ठीक है, उसका चांसेस कैसे उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं हम लोग, so that we get some IPO allotment, उसके लिए भी हम लोग थोड़ा डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप अगर मेरे चैनल में नए हैं तो आप लोगों से निवेदन है, रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, क्योंकि मुझे बहुत इनकरेज मिलता है आप लोगों का सब्सक्रिप्शन, आप लोगों का लाइक और कमेंट से। और कोई भी सुझाव है, कोई भी सजेशन है वीडियो को लेके, तो आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और मैं, मैं ऐसे informative video, stock related videos मैं पोस्ट करता रहता हूँ, तो कोई भी सजेशन है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बोलिएगा। I will try to make video on that subject as well, ठीक है। तो माय फ्रेंड्स, let's start कि कौन सा कौन सा ipo अभी आने वाला है uh, हमारे इंडियन एक्सचेंज में, तो डिस्कस कर लेते हैं पहले। तो देखिए, पहले उस डिटेल्स में जाने के पहले हम लोग uh, एक चीज़ समझ लेते हैं कि हम लोग काफ़ी, मैं काफ़ी ऐसा you know message मुझे मिलता रहता है कि मैंने बहुत टाइम ipo में इन्वेस्ट, ipo में एप्लीकेशन किया था बट एक भी स्टॉक नहीं मिला। तो अनफॉर्चुनेटली आप लोगों को सबको पता है कि ipo जो होता है वो कई गुना ओवर सब्सक्राइब होता है, ठीक है। तो मान लीजिए जैसे जॉब एप्लीकेशन करते हो, 5 या 10 पोस्ट रहता है, तो 10 पोस्ट के लिए 1 लाख एप्लीकेशन पड़ता है, ठीक ना। तो ऐसे ही ipo में आ, ऐसे ही शायद आप लोगों को शायद 1000, फॉर एग्जांपल पर्पस मैं आपको बता रहा हूँ, शायद equity shares 1000 for retail investors के लिए है 1000, बट उसके अगेंस्ट 1 करोड़ एप्लीकेशन पड़ता है, है ना। तो सबको तो मिलता, मिलता नहीं है, तो इसीलिए ये just I am giving an example कि जॉब एप्लीकेशन की तरह होता है। जैसे गवर्नमेंट सेक्टर में शायद 10, आप पकड़ लीजिए कि 10 पोस्ट है, 10 ओपनिंग है, उसमें 1 लाख एप्लीकेशन दे दिया है ना, but job number of job तो 10-10 ही है, तो सबको तो मिलेगा नहीं। सेम सिचुएशन ipo में भी होता है, कई गुना खरीदारी होता है, ठीक है। मान लीजिए कि 1000 रिटेल इन्वेस्टर्स का जो इक्विटी शेयर्स है, बट उसके अगेंस्ट 1 करोड़ एप्लीकेशन हो गया। तो सबको तो नहीं दे, सबको तो नहीं मिलेगा, राइट। तो रिसेंटली आपको पता है कि I R C T C, Burger King, Happiest Mind, इस सब में काफ़ी कई गुना खरीदारी हुआ था। इवन इन लॉकडाउन ऑल्सो काफ़ी लोगों ने ख़रीदारी किया था, सबको नहीं मिला, मिलेगा भी नहीं। तो चांसेस अगर इंक्रीज़ करना है तो मैं आपको बताऊंगा कि आप एप्लीकेशन जितना भी करेंगे, जो मान लीजिए आप वन लाख तक रिटेल इन्वेस्टर्स को होता है मैक्सिमम लिमिट इन्वेस्ट करने के लिए, आप पूरा डाल दीजिए वन लाख का अमाउंट, ठीक है। और उसमें बीड जो हाईएस्ट बीड क्वांटिटी रहता है कट ऑफ का, मान लीजिए एक शेयर का वैल्यू फिक्स्ड हुआ है वन हंड्रेड में, ठीक है, और वन हंड्रेड उसका cut off cut off price है। तो कई कई कंपनियाँ बोलते कि नाइन्टी एट और वन हंड्रेड, हाँ, कट ऑफ प्राइस। तो आप लोग हमेशा जो मैक्सिमम है one hundred cut off price उसमें फिक्स्ड कर, उसमें सिलेक्ट करके आप IPO में एप्लीकेशन कीजिए, ठीक है। तो आपका जो भी ब्रोकर हाउस है उसमें IPO सेक्शन में जाएंगे तो आपको दिखाई देगा कि कौन सा कौन सा IPO अभी ओपन हो चुका है, तो उस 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 सब IPO में आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है। अगर आप आपका HDFC SECURITIES में ब्रोकर ब्रोकर है, आपका HDFC SECURITIES में आपका अकाउंट है, तो HDFC SECURITIES में कैसे IPO IPO application किया जाता है उसके लिए ऑलरेडी एक वीडियो मैंने बना के रखा है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा आप लोगों के लिए, तो आप वहाँ पे भी जाके देख सकते हो कि कैसे आप HDFC SECURITIES में IPO के लिए एप्लीकेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो यही है, all the best luck for you my viewers के लिए। मैं चाहता हूँ कि मेरा व्यूअर्स सबको IPO अगर एप्लीकेशन करते हो तो सबको मिले, ठीक है। बट ये बहुत लकी होता है, ठीक है, लकी लोगों को मिलता है। और जैसे मैंने एक्सप्लेन किया कि सबको काफ़ी कई गुना सब्सक्रिप्शन होता है, इसलिए सबको नहीं मिलता है। तो आप छोड़िए मत, ठीक है। जब भी कोई IPO, अच्छा IPO आएगा कंपनी का, आप निवेश करते रहिए, एप्लीकेशन डालते रहिए, क्योंकि ये कोई इसके लिए कोई ब्रोकरेज चार्ज नहीं लगता है। IPO एकदम फ्री होता है बाई करने के लिए, कोई ब्रोकरेज चार्ज नहीं लगता है। अगर और आप अगर आपको वो IPO के अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो आपका पूरा पैसा, अलॉटमेंट अगर नहीं मिलता है तो आपका पूरा पैसा जितने के जितना प्राइस के लिए आप एप्लीकेशन किए थे, जितना क्वांटिटी के लिए, जितना लॉट के लिए, सारा पैसा आपका बैंक अकाउंट में, जिस बैंक अकाउंट से कटा था पैसा, उस बैंक अकाउंट में आपका रिफंड हो जाएगा, पूरा पैसा वापस आ जाएगा, ठीक है। तो कोई टेंशन की कोई बड़ी बात नहीं है। IPO में इन्वेस्ट करना ऑलवेज अच्छा होता है, क्योंकि इसमें कोई ब्रोकरेज चार्ज नहीं लगता है। और इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग्स जो जो नीचे वाला जो पैसा है एकदम जहाँ से स्टॉक ऊपर उठता है, एकदम बेसिक में आप लोग वो आई आई वो शेयर्स को आप ख़रीदने के लिए मौका मिलता है आप लोगों को। और आप लोगों को पता है कि IPO हमेशा लिस्टिंग प्राइस से, जो मतलब ऑफ़र प्राइस से डबल प्राइस में उसका लिस्टिंग होता है। फॉर एग्जांपल 100 में ऑफ़र प्राइस है, आप लोग खरीदे 100 में तो लिस्टिंग होता है 200 में, 150 में, ऐसा होता है। तो काफ़ी मुनाफा होता है और ब्रोकरेज चार्जेस भी नहीं लगता है। तो ऑलवेज IPO में इन्वेस्ट करना एक बहुत ही समझदारी की बात है, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा लेंथी ना बनाते हुए लेट्स सी कौन सा कौन सा मेजर कंपनीज का IPO 2021 में आई आने वाला है फ्रेंड्स। तो फर्स्ट आप लोग देख सकते हो in the screen Indian Railway Finance Corporation, ठीक है, आई IRFC, इसका एक IPO बहुत बड़ा तरीके से, बहुत बड़ी तरीके से इसका आने वाला है। I R I R F C primarily is in business of financing asset creation of acquisition for the Indian Railways, ठीक है। तो इंडियन रेलवेज में जितना भी you know financial asset creation का जो बिजनेस है उसका मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के साथ इसका टाई अप है, तो उसका ये बिजनेस का फाइनेंस कर फाइनेंस करता है, ठीक है। जो कोई भी कोच का जो खरीदारी है, जो रिनोवेशन है, सबको फाइनेंस ये IRFC करता है। तो ये ये एक आने वाला IPO है, तो इसमें आप निवेश कर सकते हो। जब भी डेट फिक्स्ड हो जाएगा आपको न्यूज़ मिल मिल जाएगा। Even I will also inform, मैं आपको इन्फॉर्म करता रहूँगा मेरे चैनल में। और आपका जो ब्रोकर है उससे भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल सकता है। वहाँ पे जाके IPO सेक्शन में देखिए, तो वहाँ पे जाके जो जो IPO ओपन है उसका लिस्टिंग आपको दिखाई देगा। मैं भी आपको लोग आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन अपडेट देता रहूँगा मेरे चैनल में, ठीक है। तो नेक्स्ट बात करते हैं कौन सा IPO, इंडिगो पेंट्स। देखिए पेंटिंग में एशियन पेंट्स है, बार्जर पेंट्स है, इंडिगो पेंट्स भी बहुत अच्छा रेपुटेड कंपनी में से एक है, तो उसका IPO आ, आ रहा है, तो उसके भी, उसका भी आप देख सकते हो। नेक्स्ट है lic, ये बहुत बड़ा IPO आने वाला है इसका, एक बहुत बड़ा इशू साइज़ के साथ। और lic आपको पता है कि इंडियाज़ लार्जेस्ट में इंश्योरेंस कंपनी में से एक है, ठीक है। और इसका IPO आने वाला है, बहुत ही उम्दा एक IPO होने वाला है, ठीक है। तो इस इसको इसके ऊपर नज़र रखिए, मेरे चैनल पर भी नज़र रखिए कि मैं अपडेट आप लोगों को दे दूंगा अगर ओपन होता है तो lic का IPO, ठीक है। तो नेक्स्ट हो गया नायका। नायका आपको पता है कि ऑनलाइन फ्लिपकार्ट जैसा, अमेजन जैसा नायका में मेनली जो वुमेन स्पेसिफिक प्रोडक्ट होता है, लेडीज स्पेसिफिक प्रोडक्ट होता है, उसका एक you know उन लोगों का बहुत बड़ा स्टेक है उधर, बहुत अच्छा बिजनेस उसका यह है अपॉर्चुनिटीज़ है, बहुत अच्छा कर रहा है कंपनी, बहुत मुनाफा के साथ कंपनी है, अभी सिचुएशन बहुत अच्छा है कंपनी का, तो वो अगर IPO लेके आता है तो ज़रूर निवेश कीजिए इस कंपनी में, नाइका में। अच्छा, नेक्स्ट है रेलटेल लिमिटेड, ठीक है। तो ये कंपनी क्या करता है कि टेलीकॉम नेटवर्क में जो इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विसेज है, जैसे you know towers and all, ठीक है, तो केबल को रिलेटेड जो भी टेलीकॉम नेटवर्क रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर है, ये रेलटेल लिमिटेड ये प्रोवाइड करता है। इसके साथ इसका जो स्टेक स्टेक्स है, ये इंडस टेलीकॉम और एयरटेल, इसके साथ भी इसका टाई अप है, तो ये भी बहुत अच्छा एक IPO में से होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट है कल्याण ज्वेलर्स। आप लोगों को पता है कल्याण ज्वेलर्स साउथ एक साउथ बेस्ड कंपनी है, ज्वेलरी में इसका बहुत अच्छा एक सेटअप है ऑल ओवर इंडिया में, नॉट ओनली इन साउथ, इसका हर जगह में इसका सेटअप है, दिल्ली, बेंगलोर, मुंबई, हर मेट्रोपॉलिटन में, हर मेजर या you know medium cities में इसका ब्रांचेस है। और कल्याण ज्वेलर्स, पीसी चंद्र ज्वेलर्स, अगर ज्वेलरी सेक्टर में, डायमंड सेक्टर में इसका बिजनेस है तो कल्याण ज्वेलर्स में भी आप IPO में निवेश कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है बाजाज एनर्जी। आप लोगों को पता है कि गवर्नमेंट अभी एनर्जी सेक्टर में काफ़ी अच्छा इन लोगों का अभी जो है ग्रोथ करने का, जो आगे लेके आने का इस सेक्टर को, इसके लिए गवर्नमेंट बहुत अच्छा काम कर रहा है। तो बजाज एनर्जी में आप लोग निवेश कर सकते हो, ये भी एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटीज़ है। नेक्स्ट है टार्ट्स, स्टार्ट्स एक्सेसरीज। स्टार्ट्स एक्सेसरीज क्या करता है कि ये जो गियर मोटरसाइकिल के जो एक्सेसरीज है उसका मैनु-, पार्ट्स मैन्युफैक्चरिंग करता है। तो स्टार्ट्स एक्सेसरीज में ऑटोमेटल, ऑटोमोटिव सेक्टर में इसका जो पार्ट्स है वो मैन्युफैक्चरिंग करके इसको प्रोवाइड करता है, तो ये भी बहुत अच्छा कंपनी है। नेक्स्ट है सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक। नाम से आप लोग को पता चल रहा है ये finance finance bank, banking sector में माना जाएगा, जैसे उज्जवल हो गया, Ujjwal finance, Ujjivan small finance bank, ऐसे ही, और इवन आपका India Bulls finance housing, so same kind of stock होगा सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक, इसमें भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो। लक्ष्मी ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज, ये ऑर्गेनिक और बायोटेक केमिकल जो भी है ऑर्गेनिक सेक्टर में इसका, ये, ये प्रोड्यूस करता है, तो इसमें भी आप देख सकते हो। क्राफ्ट्समैन ऑटोमेशन, ठीक है, ये ऑटोमेशन कंपनी का ये पार्ट्स में वगैरह मैन्युफैक्चरिंग करता है क्राफ्ट्समैन ऑटोमेशन। और नेक्स्ट है बारबेक्यू नेशन। बारबेक्यू नेशन आपको पता है कि इसका जो इन लोगों का जो रेस्टोरेंट चेन्स है, इसका इन लोगों का जो हॉस्पिटलिटी बिजनेस है ऑल ओवर इंडिया काफ़ी रेपुटेड है, ठीक है, तो इसमें भी आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं बारबेक्यू नेशन में।
नेक्स्ट है अपिचाई सुरेंद्र पार्क होटल्स, ठीक है। पार्क होटल्स आप लोगों को पता है कि एक बहुत अच्छा रेपुटेड होटल में से माना जाता है, नॉट ओनली इन इंडिया, इन लोगों के अब्रॉड में भी होटल्स है, तो इसमें भी आप लोग निवेश कर सकते हैं। Home first finance company, again finance company है, तो आप लोग देख सकते हैं। सैम स्टील, सैम स्टील में बहुत अच्छा उम्दा अपॉर्चुनिटी है, अगर IPO आता है तो ज़रूर निवेश कीजिए। सैम स्टील बहुत अच्छा बिजनेस कर रहा है। इन लोग इनका जो रॉड्स होता है, इनके जो इलेक्ट्रिक ये स्टील का जो प्रोडक्ट होता है, आयरन का जो प्रोडक्ट होता है, बहुत ही अच्छा मार्केट है इसका, तो सैम स्टील में आप निवेश कर सकते हैं। अन्नाई इंफ्रा डेवलपर्स, ठीक है, एक, एक actually basically south based company है, तो इंफ्रा डेवलपर्स है, इसमें आप देख सकते हो। सैमी होटल्स अगेन ये होटल्स में, होटल सेगमेंट में आता है, इसका IPO size around 1800 to 2000 crore यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो इसमें भी आप देख सकते हो, ठीक है। तो last but not the least, always आप IPO में इन्वेस्ट करने के पहले उन लोगों का कंपनी का जो प्रोस्पेक्टस है, जो कॉन्स्टेंट्स है, रिस्क है, रिवार्ड्स है, कंपनी का क्या बिजनेस वैल्यू है, कंपनी क्या करता है, ठीक है, कौन सा कंपनी में आप निवेश करने जा रहे हो, ये सब ज़रूर पढ़ लेना, ठीक है। एक बार रीड आउट कर लेना सब चीज़, फिर आप इन्वेस्ट कर सकते हो। और मैं हमेशा चाहता हूँ मेरा जो व्यूअर्स है वो हमेशा प्रॉफिट कमाएँ, IPO में निवेश कीजिए, IPO का भी छोड़िए मत। हालांकि आप शायद सक्सेसफुल ना हो, शायद आप और पिछले दिनों में भी अप्लाई किए होंगे बट आपको नहीं मिला है, बट होप बिल्कुल मत छोड़िए। IPO में अलॉटमेंट मिलना, शेयर्स मिलना लक की तरह होता है, जैसे मैंने ऑलरेडी बताया। तो निवेश करते रहिए, ट्राई करते रहिए, आपको अगर मिल गया तो आप बहुत अच्छा मुनाफा कमाएंगे। तो ipo list सारा मैंने आपको बताया कि आप कौन सा कौन सा आने वाला है। तो होप ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहा, और अगर हेल्पफुल रहा तो please subscribe, like and comment. आज के लिए इतना ही friends, thanks for watching my video.